मेरा मेरा सवाल जदयू प्रवक्ता से है।
हाँ।
बिहार में बाहर है सुशासन की सरकार है कि बिहार बेहाल है कुशासन ही बरकरार है?
नहीं, नहीं, सुशासन है।
बिहार में आप जातीय जनगणना करना चाहते हैं तो अगर जातीय जनगणना करना है तो बेरोजगारों की गिनती कीजिए, अच्छे हॉस्पिटल, अच्छे शिक्षा और प्रवासी मजदूर की गिनती कीजिए। ऐसा क्यों नहीं करते आप?
देखिए, दो, दो चीज बता दूं, पटना का पीएमसीएच पांच हजार।
रुक जाइए सर, रुक जाइए।
अभी सर ने कहा एक शब्द कि भारत जोड़ो यात्रा से दो हज़ार चौबीस में राहुल गांधी जो है अपनी सरकार बनाएंगे, लेकिन आपने कहा अभी
मैंने नहीं कहा। इतने लोग मौजूद हैं, मैंने कहा
सरकार नहीं कहा, उन्होंने कहा
और मैं बताता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा में सिर्फ वो एक काम करेंगे, वो मंच पे बैठ के अपनी बहन को किस करेंगे, उसके अलावा कुछ नहीं करेंगे। जब मोदी जी, सवाल ये है कि एक प्रधानमंत्री, हमारे देश का प्रधानमंत्री जिसको जनता चुन के भेजती है, वो अगर अपने माँ के पैर छूता है तो ये लोग कहते हैं फोटो खिंचाने जा रहा है।
आपका सवाल क्या है?
और राहुल गांधी क्या करते हैं, भारत जोड़ो यात्रा में वो अपने भरे मंच पे वो किस करते हैं, वो प्यार है उनका, और वो एक बेटे का अपने माँ के लिए प्यार नहीं है।
ठीक है, जवाब, इसका जवाब एक ले लेते हैं, क्योंकि इनका कहना है कि मार्केटिंग स्ट्रैटेजी का आरोप लगता है कि पीएम जा रहे हैं पैर छूने, अब तो खैर उनकी माँ नहीं रही, उनका निधन हो गया है, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है। तो वैसे ये कह रहे हैं कि जब आप लोग स्टेज पर इस तरह का प्यार भाई बहन का दिखाते हैं तो क्या वो मार्केटिंग नहीं है?
मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता कि कि राजनीति के किस हिस्से से वो लोग हैं जो कि कोई व्यक्ति अगर अपनी माता से मिलता है तो उसको मार्केटिंग स्ट्रैटेजी कहता है।
झुक के
मुझे नहीं लगता कि कोई भी जिम्मेवार व्यक्ति राजनीति में ये बात करेगा।
ठीक है, अगला सवाल जल्दी जल्दी, छोटा सवाल।
आपसे मेरा मतलब क्वेश्चन है,
सबके सवाल Congress से ही है क्या? चलिए पूछिए।
मेरी तो रिक्वेस्ट ही है कि राहुल गांधी भारत जोड़ रहे हैं, मेरे हिसाब से उन्हें अपने शब्द जोड़ने चाहिए जिससे हम लोग कनेक्ट हो, और जब हम कनेक्ट होंगे तो वो दस नरेंद्र मोदी को हरा सकते हैं। लेकिन अपने शब्द वो इस तरीके से जोड़ें कि लोग उनसे कनेक्ट हों, लोग यस,
क्या जोड़ने चाहिए? शब्द जोड़ने चाहिए। मतलब उनको भाषण पर काम करना चाहिए।
हाँ, उन्हें अपने जो मतलब जिस तरीके से वो चीजें प्रेजेंट करते हैं सही तरीके से नहीं कर पाते, वो लोग कनेक्ट नहीं हो पाते उनसे।
मेरे ख्याल से लोग, लाखों लोग उनसे मिल रहे हैं, लाखों लोग उनसे बात कर रहे हैं, ऐसी शिकायत तो नहीं आती सुनने में।
बिहार की शिक्षा व्यवस्था इतनी बेहाल क्यों? पांचवी क्लास की कक्षा के बच्चों
तो मान ही नहीं रहे भाई, हम लोग कितने लोग पूछ लेंगे उनको।
अच्छा है, बिहार में खराब है
सब सब सुशासन बम बम है, सब छात्र।
पांचवी क्लास की कक्षा के बच्चे को दूसरी क्लास की किताबें पढ़ने के लिए दिया दिया जाए फिर भी वो नहीं पढ़ता, ऐसा क्यों?
ये ऐसा नहीं है। आप जो कह रहे हैं कि शिक्षा व्यवस्था में
ये इस सबका जवाब
सारे बच्चे चिल्ला रहे हैं,
जवाब देने नहीं दे रही, जवाब देने नहीं दे रहे।
जवाब बड़ा सिंपल है, ये मेरे भाई क्यों नहीं दे रहे हैं कि ये सब जो है ये विरासत की परेशानी है। अब देखिए उन्होंने रास्ता अलग किया है, थोड़ा समय दीजिए, सब दुरुस्त हो जाएगा।
बीजेपी के साथ कितनी सरकार चली है सर उनकी?
बीजेपी के साथ तो सरकार चली है इनकी बिहार में।
कितनी, कितनी, कब कब?
बीस साल हो गए इनको।
ये लीजिए।
मेरा Congress से सवाल है कि आपको क्या लगता है कि जब आप वो भारत जोड़ने चले हैं, अशोक गहलोत और पायलट के नहीं जोड़ पाए तो भारत जोड़ पाएंगे?
जवाब तो
ठीक है, ये सवाल आजकल सबका फेवरेट सवाल है, एक साथ जवाब दीजिएगा।
मैम हमारा क्वेश्चन बीजेपी से है, That they they are what doing about वो रेप कल्प्रिट के लिए क्या कर रहे हैं?
हाँ। हाँ, हिंदी में बोलिए। हाँ।
और वो लोग आम आदमी के लिए क्या कर रहे हैं?
हाँ।
और तीसरा major that is they are what they are doing what.
भाई हिंदी बोल ले। हाँ।
वो लोग डिफेंस पर्सनल के लिए क्या कर रहे हैं? मेजर।
अच्छा, ठीक ठीक, जल्दी।
Yes ma'am, thank you.
आ, मेरा सवाल ए I am I am से है, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। एक तरफ आप राष्ट्रीय एकता की बात करते हैं और आपकी पार्टी के वरिष्ठ नेता आ, वारिस पठान तेलंगाना से कहते हैं कि पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दीजिए साहब।
ठीक ठीक, वारिस पठान का नहीं था, किसी और का था।
मेरे तीन क्वेश्चन है।
हाँ जल्दी पूछने, एक सवाल हाँ।
अ, राहुल गांधी, राहुल गांधी चले हैं भारत जोड़ने, ये भारत जोड़ने की स्ट्रेटेजी है या फिर बीजेपी को हराने की स्ट्रेटेजी है?
जल्दी से। हाँ ठीक है,
मेरा सवाल जेडीयू के प्रवक्ता से है। जब नीतीश यादव, नीतीश कुमार, जब नीतीश कुमार,
नीतीश कुमार, हाँ हाँ ठीक है, ठीक।
मिल गया ना लालू यादव और
हाँ, तेजस्वी ने बुला लिया
जब नीतीश कुमार सरकारी हॉस्पिटल में बिहार के इलाज करवा सकते हैं तो लालू यादव क्यों गए सिंगापुर अपना इलाज करवाने?
नीतीश यादव।
मुझे जवाब देने दीजिए। देखिए लालू यादव
एक नहीं सर, दो, आप सारे बच्चे आप ही से पूछ रहे हैं आज,
नहीं, मैं ये, ये दो मिनट चाहूंगा आपसे, या एक मिनट दे दीजिए कि लालू यादव जी की जो स्थिति मेडिकल है वो थोड़ा क्रिटिकल है, उनको किडनी ट्रांसप्लांट कराना है और उनकी बेटी रहती है वहां सिंगापुर में, जो जिन्होंने किडनी डोनेट किया है पहला।
जवाब दीजिए।
दूसरा, लालू यादव ने हमेशा अपना इलाज एम्स में कराया है, किसी प्राइवेट जगह नहीं जाते थे। नीतीश कुमार ने भी अपने आंख का इलाज सरकारी अस्पताल में कराया है। जहां तक बिहार में शिक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य सुविधा को लेकर है, झंझारपुर में मधुबनी के पास एक बड़ा हॉस्पिटल का निर्माण हो रहा है, एम्स का निर्माण बिहार में हुआ ही है।
अभी हो ही रहा है, पंद्रह बीस साल शासन में हो गए, अभी हो ही रहा है।
पांच हजार नहीं, कितने हर हर
प्रणब जी भी कह रहे हैं कि बुरा हाल है, अब ठीक होगा उनके जुड़ने के बाद।
नहीं, आप, आप इस चीज को समझिए, पांच हजार बेड का अस्पताल पीएमसीएच बनने जा रहा है, तो बिहार अपनी जितनी भी संसीमित संसाधन है उसमें बेहतर करके ग्यारह दशमलव तीन फीसदी विकास दर ले गया होगा ना।
हाँ ठीक है अजय जी, छोटा सा, उसके बाद से आपका सवाल, आपका सवाल।
मैं एक नहीं, मैं बस एक काउंटर प्रधानमंत्री को देना चाहता हूँ।
हाँ
उन्होंने मेरा नाम लेके बोला इन युवाओं से कि आज से तीन साल के बाद जब ये लोग पास करके निकलेंगे तो नौकरी मिलेगी कि नहीं। इतना नकारात्मकता होना जरूरी है? क्यों नहीं नौकरी मिलेगी?
ये तो प्रमाण है ना मेरे भाई, कितने लोगों को नौकरी मिली है
आज तक इस देश में क्या प्रमाण है? आज तक इस देश में जो भी एमबीए करके मिल निकलता है तो क्या वो अपना व्यवसाय, अपनी नौकरी नहीं कर सकता है? युवाओं को नकारात्मक भाव अगर देंगे आज की तारीख में तो कौन युवा जुड़ेगा इनसे?
हम्म प्रणब जी, प्रणब जी,
कि, कि इस देश में ये शायद ये
आप उन्हीं के पास गई थी उससे।
उसके बाद जवाब लेंगे लास्ट।
ये, ये इस देश में ये आपके ही वर्तमान में संभव हुआ है, आपके पहले कभी नहीं हुआ और शायद भविष्य में भी नहीं होगा कि प्रधानमंत्री को खुद नियुक्ति पत्र बांटना पड़ा है। ये शर्म की बात है। ये ना, ये, ये जॉइंट सेक्रेटरी, वो जो डिप्टी सेक्रेटरी हैं, क्लर्क्स होते थे, वो बांटा करते थे। ये उपलब्धि है, ये आपके सरकार की।
वो भी दो करोड़ नहीं है, वो भी दो करोड़ हर साल नहीं है।
ठीक है, जॉब देने की भी, जॉब देने के लिए भी पीएम को सामने आना पड़ा, इस पर वो सीधा सवाल पूछ रहे हैं। गौरव जी, सबका जवाब दीजिए। उस बच्चे ने भी आपसे पूछा बेरोजगारी के मुद्दे से लेकर डिफेंस के लिए आप क्या कर रहे हैं, सब कुछ।
अब मैं सबकी बात का उत्तर दूंगा, टोकन आ जाए इतनी जरूर उम्मीद करता हूं।
हाँ
सबको सुना। शर्म की बात क्या है मैं आपको बताता हूं। शर्म की बात पहले तो यह है कि जब हमारे देश का जवान जो हमारे लिए जान न्यौछावर कर देता है वो बुलेट प्रूफ जैकेट मांगे और गांधी परिवार जो सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी परिवार है वो वीवीआईपी चौपर लाए अपने लिए।
ये देखिए, ये है आपके जेब काटने की तैयारी है ये।
सुनिए, अब बीच में नहीं बोलिए, ये गलत बात है, गलत बात है ये बिल्कुल।
ये नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं उनको कह आपको नहीं रोका मैंने, मैंने कहा ये आपके जेब जेब काटने की तैयारी है।
अगर अगर मेरा तीर निशाने पे है तो एम्बुलेंस लीजिए और अस्पताल जाइए, मत करिए ये प्लीज।
हाँ, मुद्दे पर जो सवाल पूछा गया पूछें आप,
मैं अपने तरीके से दूंगा, आप नहीं बताएंगे।
जो सवाल इनसे पूछा गया उसका जवाब दें,
Congress पार्टी नष्ट हो गई, आप तो चाहते हैं आपकी तरह बोले और जनता हट जाए। हम अपनी तरीके से अपनी बात रखेंगे और एक एक बात रखूंगा।
सवालों पर रखेंगे।
जल्दी से।
दूसरी बात, शर्म की बात यह है अंजना जी, मैं इतना कह सकता हूं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने कभी बच्चों को नौकरी कैसे मिले इसकी चिंता नहीं करी, राहुल गांधी को सत्ता कैसे मिले इसकी चिंता करी।
हम्म
आज जब ये चर्चा हो रही है, इकहत्तर हजार लोगों को जॉब के सर्टिफिकेट्स मिल रहे हैं, इससे पहले डेढ़ लाख को प्रधानमंत्री जी ने खुद दिए हैं।
हम्म जल्दी।
मुद्रा योजना में छत्तीस करोड़ भारतीय नागरिक है जिनको लोन मिला है। और सबसे बड़ी बात है, इसका आप एक कॉन्ट्रास्ट कर लीजिए, मैंने आंकड़े दिए थे, राजस्थान में अट्ठाईस दशमलव पांच बेरोजगारी दर है,
हम्म
हरियाणा में छत्तीस
भारत में बड़े राज्यों में सबसे ज्यादा बिहार के यहां पे प्रतिनिधि खड़े हैं, अठारह दशमलव पांच बेरोजगारी दर है।
हम्म ठीक है, जल्दी।
तीसरी बात, क्या
आखिरी बात,
नहीं, हम 10 लाख रोजगार देने की
आज ये नहीं पूछा प्लीज
आखिरी बात, आखिरी बात, आखिरी बात, जल्दी से, टाइम खत्म हो चुका है।
कवायद में है वहां।
प्लीज हाँ देखिए, मैं इतना ही कहूंगा कि ये झूठा विपक्ष है, ये रूठा विपक्ष है और ये टूटा विपक्ष है। झूठा इसलिए कि राहुल गांधी झूठ बोलते हैं और सॉरी बोलते हैं, टूटा इसलिए है राहुल गांधी को जो है केसीआर नहीं बुला रहे, और यूजलेस क्या क्या बेसलेस है भाई?
बेसलेस, बेसलेस, आधारहीन बात है।
आपको मालूम है पेट्रोल सबसे महंगा कहां है?
बात खत्म, खत्म कराए बात।
राजस्थान श्री गंगानगर में। आपको मालूम है रेप सबसे ज्यादा कहां होते हैं?
अरे खत्म क्यों, क्यों महंगा है, क्यों महंगा है, क्यों महंगा, ये पूछे क्यों महंगा है?
राजस्थान में। आपको यह मालूम है कि सबसे ज्यादा क्या क्या क्यों मांगे? आप वैट हटा दीजिए, हिमाचल में आपने क्यों बढ़ाया बताइए?
क्योंकि, क्योंकि छत्तीस लाख करोड़, क्यों, क्योंकि क्योंकि उन्हें जहाज।
चलिए, एक प्रवक्ता नहीं बता पाया, आप बताइए हिमाचल में क्यों बढ़ाया बताइए।